Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के वीडियो में जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आज हमारे पास एक नया क्वेश्चन है, ठीक है। इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक। लॉन्ग क्वेश्चन है आपका, लॉन्ग क्वेश्चन है, थोड़ा वीडियो लंबा रहने वाला है, वीडियो को स्किप ना करें, ठीक है, पूरा वीडियो देखें तभी ये क्वेश्चन आपके समझ में आएगा। क्वेश्चन है, ज्यामितीय समावयवियों को E Z विधि से E Z विधि से किस प्रकार नामित करते हैं, ठीक है, किस प्रकार नामित करते हैं समझाइए। ये बताना, जैसे कि हमने सिस और ट्रांस पढ़ते थे मॉलिक्यूल्स में, ठीक उसी प्रकार से हमें क्या करना है, ई और जेड नेमिंग करनी है, ठीक है, किसकी, ज्यामितीय समावयवी, ज्यामितीय समावयवियों की। ये होते क्या है ज्यामितीय समावयवी, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला और स्ट्रक्चरल फार्मूला इनका सेम होता है, ठीक है, किसी भी मॉलिक्यूल का। तो ये क्या दर्शाते हैं आपके, जीआई को शो करते हैं, ठीक है, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म को शो करते हैं। अब हमें क्या करना है, लेकिन इनका जो अरेंजमेंट होता है स्पेस में, ठीक है, अरेंजमेंट इनका स्पेस में कैसा होता है, डिफरेंट होता है, ये ध्यान रखना। मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होगा आपका और <clears throat> structure फार्मूला सेम होगा, लेकिन उनका स्पेस में जो अरेंजमेंट होगा वो कैसा होगा आपका, डिफरेंट होगा। तो ये मॉलिक्यूल, अब हमें क्या करना है, इनका क्या करना है, ई और जेड नाम लिखना है आपको, जैसे सिस और ट्रांस लिखते थे उसी तरह से, ठीक है। How are geometrical isomers named by E and Z system explain, इनको इसको एक्सप्लेन करना है। और आपको बा में पूछ रहा कह रहा निम्नलिखित ज्यामितीय समावयवियों के E Z नाम लिखिए व कारण समझाइए, मतलब कारण समझाना कि ये ई है तो क्यों है और जेड है तो क्यों है, ये आपको बताना है, ठीक है, क्यों है, ठीक है। Assign E Z nomenclature to each of the following geometrical isomers, ठीक है, एंड एक्सप्लेन रीजन, उनका रीजन बताना है। तो ये आपको कुछ ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म दे रखे हैं, इस इनके इनका नाम बताना है, ई होगा या जेड होगा, इनको हम बाद में पढ़ेंगे। सबसे पहले हमें क्या जानना है, सबसे पहले हमें ये जानना है, ठीक है, ये हम किस प्रकार से इसको लिखेंगे। तो ये आपको दे रखा है, पहला आपको ये दे रखा है, ठीक है, एग्जाम्पल, दूसरा एग्जाम्पल आपके पास ये है, थर्ड एग्जाम्पल आपके पास ये है, फोर्थ आपके पास ये है और फिफ्थ वाला आपके पास ये है, ठीक है, फिफ्थ और सिक्स। तो यहाँ पर सिक्स एग्जाम्पल आपके दे रखे हैं, इनको हम एक एक करके पढ़ेंगे कि इस, इसका नाम क्या होगा, ई होगा तो क्यों होगा, जेड होगा तो क्यों होगा, ये सब बताना है। तो उससे पहले हमें क्या करना है, केवल ज्यामितीय ज्यामितीय समावयवियों को हमें पढ़ना है, ठीक है, ये पढ़ना है सबसे पहले, थोड़ा हम इसके बारे में जान लेते हैं, उसके बाद हम इनका नोमेनक्लेचर पढ़ते हैं, ठीक है। तो आ हमसे पूछ रहा है कि ज्यामितीय समावयवियों का ई जेड विधि से नामकरण लिखने का तरीका क्या होगा, क्या मेथड रहने वाले हैं, उनको पहले हम पढ़ेंगे, उसके बाद जो एग्जाम्पल दे रखे हैं उनके हम नाम लिखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले कह रहा है E Z nomenclature of the ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म। तो इसके लिए कुछ कंडीशंस होती है, कह रहे हैं ज्यामितीय समावयवता में अभी तक जैसे ए बी सी, ये क्या है आपका कार्बन, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड और दूसरे कार्बन से भी आपका क्या लगा हुआ है, ए भी लगा हुआ है, ठीक है। एक कार्बन से ए भी लगा हुआ है और डबल बॉन्ड दूसरे कार्बन से भी आपका क्या लगा हुआ है, ए भी लगा हुआ है, ठीक है। इसको इस तरह से हम लिख सकते हैं ए और बी। प्रकार से यौगिकों का वर्णन किया गया है। इस प्रकार से जो ज्यामितीय समावयवता है हमारी, उसमें अब तक जितने भी यौगिक हैं उनमें हम इस तरह से हमने क्या करा है, इस तरह से अब तक वर्णन किया गया है। इन यौगिकों में द्विबंधित दोनों कार्बन परमाणु आपस में समान होते हैं, यानी कि ये डबल बॉन्ड कार्बन होते हैं वो कैसे होते हैं, आपस में सेम होते हैं। कह रहा है ऐसे यौगिकों के ज्यामितीय समावयवियों का विन्यास प्रकट करने के लिए सिस एवं ट्रांस उपसर्ग, ये क्या होते हैं आपके प्रीफिक्स होते हैं जो बाद में लगते हैं, ठीक है। सिस और ट्रांस उपसर्ग का प्रयोग किया जाता है, ठीक। जैसे हम सिस पढ़ते थे और ट्रांस पढ़ते थे, तो इसी के आधार पर हम पहचानेंगे सिस होगा ट्रांस होगा। सिस होगा आपका तो क्या हो जाएगा, जेड होगा, और ट्रांस होगा तो आपका क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका ई फॉर्म हो जाएगी, ठीक है। कह रहा है जिस समावयवी में समान समूह समान समूह या परमाणु युग्म बंध के एक ही ओर हो, किधर हो, युग्म बंध के एक ही ओर, यानी कि डबल बॉन्ड कार्बन के एक ही साइड, ये डबल बॉन्ड कार्बन का एक साइड, जैसे ए यहाँ पर हो गया और दूसरा ए भी यहाँ पर हो, तो ये दोनों कैसे हो गए, सेम साइड हो गए, एक तरफ हो गए युग्म बंध कार्बन के, ठीक है। तो उधर उसे हम क्या कहेंगे, सिस या समपक्ष समावयवी कहेंगे। उसे क्या कहेंगे हम, सिस या समपक्ष समावयवी कहेंगे, ठीक है। दोनों ग्रुप या और एटम के इधर हो, डबल बॉन्ड के एक ही साइड हो, तो उन्हें हम कहेंगे सिस या समपक्ष समावयवी। और जब समान समूह द्विबंध के विपरीत पक्षों में किधर हो, विपरीत यानी कि अपोजिट साइड पर हो, तो हम उसे क्या कहते हैं, तो उसे विपक्ष यानी कि ट्रांस या ट्रांस समावयवी हम उसको कहते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें उदाहरण के लिए, तो कह रहा है निम्नलिखित ट्राई और टेट्रा, यानी कि जो आपका ट्राई होगा और टेट्रा होगा, प्रतिस्थापित एथिलीन व्युत्पन्नों के विन्यास सिस और ट्रांस विधि से नहीं लिखे जा सकते हैं, ठीक है, इनको प्रकट नहीं किया जा सकता है। ट्राई की अगर हम बात करें तो ट्राई में आपके कितने होते हैं, कोई भी तीन एटम एटम्स और आपके ग्रुप ग्रुप्स हो सकते हैं, ठीक है। और टेट्रा में आपका क्या होगा, टेट्रा में आपके चार एटम्स एटम्स और आपके यहाँ पर ग्रुप्स हो सकते हैं सेम। अगर सेम तीन और चार ग्रुप्स और एटम्स आपको देखने को मिल जाएंगे तो वहां पर आप सिस और ट्रांस विधि से उसका नाम नहीं लिख पाओगे, ठीक है। कैसे नहीं लिख पाओगे, देखो यहाँ पर अगर हम बात करें, अगर मैं यहाँ पर बात करूं, ठीक है, ट्रांस की, टेट्रा की, तो मान लो ये क्या हो गया आपका ए, ये भी क्या हो गया आपका ए, ठीक है, ये क्या हो गया आपका बी और ये क्या हो गया आपका बी, ठीक, ए ए ए, तो तीन ए आपको दिखाई दे रहे हैं, तो इसको हम कहते हैं ट्राई, क्या कहते हैं ट्राई। तो इसका हम नाम नहीं पहचान सकते क्योंकि एक नंबर इसको देंगे तो वही हम इसको भी देंगे और इसको भी देंगे, ठीक है, तो हम इसका नाम नहीं लिख पाएंगे, ये मतलब ई होगा या जेड फॉर्म होगा। टेट्रा की अगर हम बात करें तो टेट्रा में दोनों कार्बन से लगे हुए चारों कैसे होंगे आपके, सेम होंगे, तो उसे हम कहेंगे टेट्रा ए, ठीक है, जो भी होगा उसका नाम दे देंगे। तो इसका भी हम ई जेड नाम नहीं लिख सकते, ठीक है, क्योंकि इसकी जो पोजीशंस होगी ओ को हम क्या करेंगे, सब ए को हम क्या करेंगे, एक ही समान नंबर देंगे, ठीक है, सेम सेम प्रियोरिटी हम देंगे ए को, तो उसका भी हम नाम ई और जेड सिस्टम से नहीं लिख पाएंगे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ट्राई और टेट्रा का हम जो नोमेनक्लेचर इस विधि के द्वारा नहीं कर सकते हैं, ठीक है, कौन सी विधि के द्वारा, ई और जेड सिस्टम के द्वारा। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपको दे रखा है one bro one bromo one chloro propene, propene मतलब जहाँ डबल बॉन्ड आ जाता है, तीन का <coughs> प्रोपीन दे रखा है, तीन कार्बन होंगे और डबल बॉन्ड लगा होगा आपका, ठीक है। तो यहाँ पर देखो एक कार्बन और दो कार्बन, ये आपका थर्ड कार्बन है। तो सबसे पहले हम इस वाले कार्बन से जितने भी आपके एटम्स और ग्रुप लगे हुए हैं उनको हम प्रियोरिटी देते हैं, मतलब उनकी हम नंबरिंग करते हैं। तो नंबरिंग हम किस आधार पर करते हैं, परमाणु क्रमांक के आधार पर नंबरिंग करेंगे, ठीक है। किस क्रम किसके आधार पर करेंगे हम, एटॉमिक नंबर, ठीक है, एटॉमिक एटॉमिक नंबर के आधार पर हम क्या करेंगे, इनको नंबरिंग देंगे। जिसका नंबर ज़्यादा होगा उसको हम प्रेफरेंस सबसे हाई देंगे, ठीक है। तो यहाँ देखो इस वाले कार्बन से कौन कौन लगा हुआ है, एक तो ब्रोमीन लगा हुआ है, दूसरा क्या लगा हुआ है, क्लोरीन लगा हुआ है। तो इसकी अगर हम नंबरिंग की बात करें तो हम इसको क्या नंबर देंगे, ब्रोमीन का परमाणु क्रमांक ज़्यादा होता है इसलिए हम इसको नंबर एक दे देंगे, ठीक है। क्लोरीन का परमाणु क्रमांक ब्रोमीन की अपेक्षा कम होता है तो इसको हम नंबर दो दे देंगे। ऊपर आ जाओ, यहाँ देखो हाइड्रोजन लगा हुआ है, इससे क्या लगा हुआ है, कार्बन, तो हम कार्बन को नंबर एक देंगे, इसको हम नंबर दो देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हम देखेंगे कि सेम साइड में क्या आपका आ रहा है और विपरीत साइड में क्या आ रहा है, उसी के आधार पर हम इसको देंगे, ये सिस होगा या ट्रांस होगा। सेकंड की अगर हम बात करें <clears throat> तो ये सेम है इसी का, ठीक है। यहाँ क्या है, वन ब्रोमो वन क्लोरोप्रोपीन, ये क्या है, वन ब्रोमो टू क्लोरोप्रोपीन। तो हम क्या करा है, इनने जो पहले का नंबर पे लगा हुआ था क्लो आ, ये क्या है क्लोरो, जो पहले नंबर पे सीएल लगा हुआ था अब उनने सीएल दूसरे नंबर पे लगा दिया है, ठीक है। अब इसको क्या कर दिया है, एक दो, तो ये दो नंबर पे आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा आपका वन ब्रोमो वन ब्रोमो और क्या हो जाएगा टू क्लोरो और तीन कार्बन है तो प्रोपीन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया इसका रूप। इसकी अगर हम बात करें तो इसमें क्या कर दिया इन्होंने, देखो one bromo one chloro two iodo propene, इसमें देखो तीन तीन आइटम लगे हुए हैं, ठीक है। एक आयोडीन लगा हुआ है, क्लोरीन लगा हुआ है, ब्रोमीन लगा हुआ है, सी एच थ्री लगा हुआ है। इनमें अगर हम नंबरिंग की बात करें, इस वाले कार्बन को अगर हम देखें तो नंबर एक इसको देंगे क्योंकि आयोडीन का जो परमाणु क्रमांक होता है वो कार्बन की तुलना में ज़्यादा होता है। यहाँ पर हम क्लोरीन और ब्रोमीन की बात करें तो नंबर एक इसको देंगे, नंबर दो हम इसको देंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपको कुछ बेसिक एग्जाम्पल। कह रहा है ऐसे समावयवियों के नामकरण के लिए अनुक्रम नियमों यानी कि सीक्वेंस रूल पर हम क्या करते हैं।
आधारित नाम पद्धति का प्रयोग करते हैं, ठीक है, जिसे काम यानी कि काम नाम के एक वैज्ञानिक थे, काम इनगोल्ड और प्रीलॉग। कौन था? काम इनगोल्ड और प्रीलॉग ने विकसित किया था। इसको किसने विकसित किया था? ये सीक्वेंस रूल किसने विकसित किया था आपका? काम गोल्ड और काम इनगोल्ड और प्रीलॉग ने इसको विकसित किया था। कह रहा है इस विधि को ई और जेड विधि से, क्या ई और जेड विधि भी इसको कहते हैं। इसके लिए इसके लिए क्या करना होगा, निम्न दो पदों का अनुकरण किया गया है जो कि आपको याद रखना है, ठीक है। नीचे जो दो स्टेप्स दे रखी हैं वो आपको दोनों को अच्छे से याद रखनी है, उनका मतलब क्या है, क्या कहना चाह रहा है, जब भी आप इनका नामकरण कर पाओगे, ठीक है। फर्स्ट क्या कह रहा है, कह रहा है द्विबंधित प्रत्येक कार्बन परमाणु, यानी कि कोई भी कार्बन परमाणु जो डबल बॉन्ड है, ठीक है, से संलग्न दो समूहों में से प्रत्येक को अनुक्रम नियम के अनुसार अग्रता यानी कि प्रियोरिटी दी जाती है। अब देखो डबल बॉन्ड वाले कार्बन से जितने भी आपके एटम्स और ग्रुप लगे होंगे उन्हीं में हम क्या करेंगे, अनु <clears throat> जो हमारा अनुक्रम रूल अनुक्रम नियम दे दे रखा है उसी के अनुसार हम क्या करेंगे, उनको प्रियोरिटी देंगे यानी कि अग्रता देंगे, ठीक है। तो देख लो यहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच में आपको डबल बॉन्ड दिखाई दे रहा है, इससे लगा हुआ है ये एक दूसरा, इधर भी एक एटम ये लगा हुआ है, एक दूसरा लगा हुआ है, ठीक है। मान लो यहाँ पर कोई ऐसा एटम या ग्रुप लगा हुआ है जिसका परमाणु क्रमांक इससे कम है, परमाणु क्रमांक इसका कैसा है, ज़्यादा है, ठीक है, इसका कैसा है, कम है, तो इसको हम देंगे कम, इसका अगर परमाणु क्रमांक ज़्यादा है तो इसको हम देंगे उच्च, ठीक है, इसका कम है तो इसको हम लिखेंगे निम्न, ठीक। इधर इसका कैसा है, इसका अगर परमाणु क्रमांक कम है इसकी तुलना में तो इसको हम लिखेंगे निम्न अग्रता, इसको हम क्या लिखेंगे, उच्च अग्रता, ठीक है। अब यहाँ देखो उच्च अग्रता नीचे और उच्च अग्रता ऊपर, ये कैसे हैं, दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, तो अपोजिट वाले में क्या हो जाएगा, इसको हम ई कहते हैं, क्या कहते हैं, ई, यानी कि ट्रांस। तो ये कैसा हो जाएगा आपका, ई समावयवी कहलाएगा, ठीक है। अभी यहाँ पर एटम्स और ग्रुप नहीं दे रखे हैं, आगे आपको एटम्स और ग्रुप मिलेंगे, उनका हम नामकरण ऊपर जैसे हमने बताया था कि परमाणु क्रमांक के बढ़ते हुए क्रम के अनुसार हम उनको उच्च और लो प्रियोरिटी देंगे, ठीक है। दूसरा कार्बन आपका ये है, यहाँ पर डबल बॉन्ड, एक ये लगा हुआ है, एक ये लगा हुआ है, दो एटम्स और ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक। दूसरे वाले कार्बन से भी दो एटम्स और ग्रुप लगे हुए हैं, तो ऊपर वाले को हमने क्या कर दिया, मान लो इसको हमने उच्च प्रियोरिटी दे दी, इसको हमने निम्न प्रियोरिटी दे दी। दूसरे वाले कार्बन पे देखो ऊपर वाले कार्बन को उच्च प्रियोरिटी दे दी और नीचे वाले कार्बन को हमने क्या कर दिया, निम्न प्रियोरिटी दे दी। अब देखो <clears throat> यहाँ उच्च प्रियोरिटी है और इधर दूसरे दूसरी साइड में क्या निम्न प्रियोरिटी है, इधर उच्च इधर निम्न, तो ये क्या हो जाएगा आपका ट्रांस, तो इसको हम क्या कहेंगे, ई कहेंगे, क्या कहेंगे, ई सॉरी जेड कहेंगे, ठीक है। नहीं नहीं, ये देखो दोनों डबल बॉन्ड के एक साइड में आपको नजर आ रहा है, अगर डबल बॉन्ड के एक साइड में आपको सेम एटम्स और ग्रुप लगे हुए हैं या नंबरिंग सेम है उनकी तो सिस हो जाता है, अगर अपोजिट हो तो कैसा हो जाएगा, ट्रांस हो जाएगा। तो यहाँ देखो निम्न अग्रता, यहाँ पर भी कैसी निम्न अग्रता, तो ये कैसा हो जाएगा आपका सिस फॉर्म बनाएगा, ठीक है। जो सिस फॉर्म बनाता है वो क्या हो जाता है आपका जेड आइसोमर हो जाता है, यानी कि जेड समावयवी हो जाएगा। तो ये आपका ट्रांस वो कैसा सिस हो जाएगा, ट्रांस को ई और सिस वाले को हम क्या कहते हैं, जेड कहते हैं, ठीक है। ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है।
नंबर दो कह रहा फिर दोनों कार्बन परमाणुओं से जुड़े हुए उच्च अग्रता वाले समूहों या परमाणुओं का हम क्या करते हैं, वितरण देखते हैं। क्या देखते हैं, वितरण, मतलब उनका अरेंजमेंट किस तरह से। यदि उच्च अग्रता वाले समूह द्विबंध के एक ही ओर यानी कि सेम साइड हैं तो इसके विन्यास को हम जेड यानी कि जर्म क्या कहते हैं, जर्मन जुसामेन मीन्स टुगेदर। क्या होता है, जर्मन जुसामेन, जेड का मतलब होता है जर्मन जुसामेन, ठीक है, जुसामेन जो एक जर्मन भाषा का शब्द है जिसका मतलब होता है टुगेदर, मतलब एक ही साइड या सेम साइड से प्रकट करते हैं। अगर सेम साइड है तो हम किससे प्रकट करेंगे, जेड से प्रकट करेंगे। और कह रहा है और यदि उच्च अग्रता वाले समूह समूह या परमाणु द्विबंध के विपरीत पक्षों पर हैं तब इस समावयवी को हम समावयवी के विन्यास को ई यानी कि जर्मन क्या होगा, एंटीजन मीन्स अपोजिट, जब अपोजिट साइड में होंगे तो उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे <clears throat> ट्रांस यानी कि ई से प्रदर्शित करेंगे, ठीक है। तो ये आपका हो गया ई और जेड किस आधार पर हम इनकी नेमिंग करेंगे। कुछ यहाँ पर एग्जाम्पल दे रखे हैं, उनको हम एक एक करके करेंगे। तो सबसे पहले नंबर एक इसके लिए बेसिक एग्जाम्पल दे रखा है। तो यहाँ पर देखिए आपको दिखाई दे रहा है ये कुछ इस तरह से कह रहा हूँ प्रयुक्त निम्न उदाहरणों की सहायता से और स्पष्ट हो जाएगा, ठीक है। कैसे हो जाएगा, यहाँ पर देखो कार्बन कार्बन के बीच में आपको डबल बॉन्ड मिल रहा है, इस कार्बन से मान लो Cl लगा हुआ है, इधर क्या लगा हुआ है आपका Br लगा हुआ है, Cl और Br। इस वाले कार्बन से एक आपका हाइड्रोजन लगा हुआ है, इस वाले कार्बन से आपका क्या लगा हुआ है, CH3 लगा हुआ है। तो नंबरिंग की अगर हम बात करें तो इसका नाम, इसकी नंबरिंग क्या हो जाएगी, देखो इस वाले कार्बन पे अगर हम नंबरिंग देंगे तो क्लोरीन का, ब्रोमीन का परमाणु क्रमांक 35 है, क्लोरीन का फिफ्टीन सेवनटीन है, तो इसको हम क्या देंगे नंबर एक दे देंगे, इसको हम नंबर दो दे देंगे। यहाँ पर आ जाओ, यहाँ देखो कार्बन लगा हुआ है, यहाँ हाइड्रोजन लगा हुआ है, तो कार्बन का अच्छे हो जाएगा, इसको हम नंबर एक दे देंगे और इसको हम नंबर दो दे देंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आपको ये जो नंबरिंग करके दिखाई गई है, ठीक है, ऊपर दो नीचे एक, इधर दो इधर एक। तो यहाँ पर देखो इस कार्बन का, कार्बन के सेम साइड हमें देखना है, आपके मतलब जो एटम्स और ग्रुप लगे हुए उनकी नंबरिंग डबल बॉन्ड के एक तरफ अगर सेम है <clears throat> तो हम उसको क्या कहते हैं सिस, और नंबरिंग अगर आपकी डिफरेंट है तो उसको हम कहेंगे ट्रांस कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर नंबर एक आपको और नंबर एक दोनों डबल बॉन्ड के एक साइड नजर आ रहे हैं, तो हम कह कह सकते हैं कि ये ये आपका कैसा हो जाएगा, सिस फॉर्म हो जाएगी, ठीक है। तो सिस फॉर्म को हम क्या कहते हैं, जेड कहते हैं। तो ये हमारा कैसा हो जाएगा, जेड आइसोमर हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका, जेड आइसोमर हो जाएगा, ठीक है। One bromo one chloro propene, ठीक है, डबल बॉन्ड लगा हुआ है, इसके इसकी वजह से इसका नाम क्या हो जाएगा, प्रोपीन हो जाएगा, ठीक है। उपर्युक्त यौगिक जैसा कि ऊपर दे रखा है वन ब्रोमो वन क्लोरो प्रोपीन में उच्च अग्रता वाले समूह जैसे सी एच थ्री हो गया और आपका क्या है एक बी आर, एक बी आर और दूसरा क्या है आपका सी एच थ्री, दोनों किधर हैं, द्विबंध के एक ही ओर हैं, यानी कि सेम साइड लगे हुए हैं, अतः इसके विन्यास को जेड से प्रदर्शित करेंगे, ठीक है। किससे प्रदर्शित करेंगे आप, जेड से प्रदर्शित करेंगे, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। <clears throat> यौगिक one bromo two chloro two iodopropene का विन्यास भी ई व जेड प्रणाली से निम्न प्रकार व्यक्त किया जा सकता है, ठीक है। किस प्रकार? निम्न प्रकार हम व्यक्त कर सकते हैं, ठीक है। किसका? ये आपको दे रखा है one bromo two chloro two iodopropene का। ओ नो, ये ये हो गया आपका, ये bromo two chloro two iodopropene का विन्यास विन्यास भी ई जेड प्रणाली से हम निम्न प्रकार क्या कर सकते हैं, उसको व्यक्त कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मान लो कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, ये आपका पहला कार्बन है, ये आपका दूसरा कार्बन है। तो पहले कार्बन से जो आपके एटम्स और ग्रुप लगे हुए हैं उनकी हम प्रियोरिटी देखते हैं क्या होगी। मान लो इस वाले कार्बन से एक लगा हुआ है आपका बी आर और दूसरा क्या लगा हुआ है कार्बन। तो बी आर का परमाणु क्रमांक पैंतीस होता है, कार्बन का छः होता है। इस आधार पर हम बी आर को नंबर एक देंगे और इसको हम नंबर दो देंगे। इधर आ जाओ, इस वाले कार्बन पे सी एल लगा हुआ है, दूसरा क्या लगा हुआ है आयोडीन। आयोडीन का परमाणु क्रमांक 53 होता है, इसलिए हम इसको एक देंगे। और क्लोरीन का कितना होता है 17, इसलिए हमको इसको क्या करेंगे दो नंबर देंगे। अब हमें देखना है कि डबल बॉन्ड के एक साइड दोनों अगर सेम है तो आपका सिस हो जाएगा, अगर अलग अलग है तो क्या हो जाएगा ट्रांस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखो नंबर एक आपका एक तरफ है और नंबर एक आपका दूसरी तरफ है, तो ये दोनों कैसे हो जाएंगे अपोजिट साइड हो जाएगी इनकी नंबरिंग, ठीक है। सेम नंबर आपके अपोजिट साइड, यानी कि उच्च प्रियोरिटी या निम्न प्रियोरिटी। अगर एक ही साइड है तो कैसा हो जाएगा, सॉरी उच्च प्रियोरिटी अगर एक ही साइड है तो आपका कैसा हो जाएगा सेम। उच्च प्रियोरिटी और निम्न प्रियोरिटी आपकी अलग अलग है तो भी आपका कैसा हो जाएगा ट्रांस हो जाएगा। यहाँ देखो उच्च प्रियोरिटी और यहाँ उच्च प्रियोरिटी दोनों अलग अलग है डबल बॉन्ड के दोनों तरफ, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं ट्रांस। और ट्रांस वाले को हम किससे प्रदर्शित करते हैं ई से, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि जो आपका one bromo two chloro two iodopropene है ये कैसा हो जाएगा आपका ई आइसोमर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको इनकी नंबरिंग नेमिंग करनी है, ओके, ये ध्यान रखना है। अच्छा नेक्स्ट दूसरा कार्बन कार्बन के बीच में आपको यहाँ डबल बॉन्ड फिर से मिल गया, एक देखो सी एच थ्री लगा हुआ है, दूसरा क्या लगा हुआ है बी आर, एक क्या लगा हुआ है आयोडीन और इधर क्या लगा हुआ है सी एल, जो कि ऊपर अभी हमने अभी हमने देखा था, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो आयोडीन वन और ब्रोमीन वन, तो ये कैसे होगा ट्रांस ट्रांस पोजीशन को मतलब शो कर रहा है, तो इसका क्या आ जाएगा ई, ठीक है, ट्रांस बराबर ई। तो one bromo two chloro two iodopropene जो ऊपर दे रखा था बिल्कुल वही दे रखा है, ठीक है। कह रहा कोष्टकों में परमाणु क्रमांक लिखे, ये जो कोष्टक आपको दिखाई दे रहे हैं इनमें क्या लिखा है एटॉमिक नंबर लिखा है, जिसके आधार पर उच्च अथवा निम्न अग्रता निर्धारित की जाती है। इसी के आधार पर हम देखते हैं कि इसकी जो अग्रता है वो निम्न अग्रता वाला समूह या आइटम लगा हुआ है या हमारा उच्च अग्रता वाला समूह या आइटम लगा हुआ है, ठीक है। तो इसको आपको क्या करना है ध्यान रखना है, नंबरिंग का भी ध्यान रखना है, ओके।
कह रहा उपर्युक्त कार्बन जिसमें कार्बन दो था, ठीक है, से आयोडीन और क्लोरीन दो एटम जुड़े हुए हैं। ऊपर अभी देखा था दूसरे नंबर कार्बन से क्या लगा हुआ था आपका, एक आयोडीन और दूसरा क्या लगा हुआ था, क्लोरीन लगा हुआ था। आयोडीन का परमाणु क्रमांक कितना है 53, क्लोरीन का परमाणु क्रमांक कितना है आपका 17। कह रहा परमाणु क्रमांक के आधार पर आयोडीन उच्च अग्रता वाला परमाणु है तथा क्लोरीन निम्न अग्रता वाला परमाणु हुआ। इसी का इसी प्रकार कार्बन फर्स्ट की अगर हम बात करें तो उससे कार्बन परमाणु से एक सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ था, दूसरा क्या लगा हुआ था बी आर, ठीक है, ये दोनों आइटम आपके जुड़े हुए थे। बी आर का परमाणु क्रमांक आपका फिफ्टी थर्टी फाइव और सी एच थ्री में कार्बन का परमाणु क्रमांक सी एच थ्री में जो कार्बन है उसका परमाणु क्रमांक कितना है आपका सिक्स है। इस आधार पर हम कह सकते हैं कि जो बी आर है उच्च अग्रता वाला समूह है और सी एच थ्री आपका कैसा हो जाएगा, निम्न अग्रता वाला समूह हो जाएगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। करा उपर्युक्त तथ्यों के आधार पर उच्च अग्रता वाले समूह आयोडीन व ब्रोमीन करा द्विबंध के विपरीत है, दोनों किधर है, अपोजिट साइड है, ठीक है। अतः इस समावयवी का विन्यास कैसा होगा, ई होगा, यानी कि किससे होगा, जब विपरीत साइड होते हैं होते हैं तो उसको हम कहते हैं ट्रांस, और ट्रांस में किसको दिखाते हैं हम, ई को दिखाते हैं, ठीक है। इस प्रकार हम ई से इसको हम प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट, अभी जो एग्जाम्पल दे रखे थे आपके बा करके, ठीक है, दूसरे वाले क्वेश्चन में, अब इनका हम नामकरण करते हैं, ई होगा या जेड होगा, किस प्रकार से होगा, ठीक है, तो वो हमें जानना है। सबसे पहला आपका दे रखा है एग्जाम्पल दे रखा है कार्बन कार्बन के बीच में आपका डबल बॉन्ड है, ठीक है, और इससे कार्बन से क्या लगा हुआ है आपका सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है यहाँ पर, और इस वाले कार्बन से आपका क्या लगा हुआ है सी एच टू, और इसी से आपका बी आर लगा हुआ है, और इस वाले कार्बन से आपका क्या लगा हुआ है सी एच थ्री लगा हुआ है, इस वाले कार्बन से आपका क्या लगा हुआ है सी एच टू और सी एच थ्री, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इस वाले कार्बन की अगर हम पहले वाले कार्बन की बात करें तो इससे क्या लगा हुआ है, इतना इतना जो पोर्शन इससे लगा हुआ है, इसमें देखो नंबरिंग देंगे, इस पे क्या लगा हुआ है कार्बन, तो यहाँ कार्बन यहाँ कार्बन, ठीक है, नंबरिंग बराबर होगी। आगे बढ़ो, इधर ब्रोमीन लगा हुआ है, यहाँ हाइड्रोजन लगा हुआ है, तो नंबर हम एक इसको देंगे ब्रोमीन के कारण, इसको हम क्या दे देंगे नंबर दो दे देंगे। इस वाले दूसरे वाले कार्बन पे आ जाओ, यहाँ कार्बन लगा हुआ है, यहाँ भी कार्बन लगा हुआ है, ठीक है, नंबरिंग बराबर हो गई। आगे इस पे हाइड्रोजन लगा हुआ है, यहाँ मान लो क्या लगा हुआ है आपका कार्बन, तो इस पे दो कार्बन लगे हुए हैं, इसका परमाणु क्रमांक ज्यादा हो जाएगा इसकी तुलना में, तो इसको हम क्या करेंगे नंबर एक दे देंगे और दूसरे वाले को हम क्या करेंगे नंबर दो दे देंगे, ठीक है। अब हमें देखना है कि इसके जो एटम्स और ग्रुप लगे हुए हैं वो सेम साइड आपके मतलब डिफरेंट हैं या दोनों सेम आ रहे हैं, उसके आधार पर हमें इसका ई और जेड नाम लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ।
इस वाले का ऐसे देखो, अब देखो यहाँ पर दो नंबर है आपका और इधर कितना है, इधर आपका एक नंबर है, यहाँ एक और यहाँ एक, दोनों कैसे हैं आपके अपोजिट साइड लगे हैं। जब अपोजिट साइड लगे होते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, टी कहते हैं, ठीक है, ट्रांस। और ट्रांस में आपका क्या हो जाता है, ई हो जाता है। तो इसका इसका जो विन्यास होगा वो कैसा हो जाएगा, ई हो जाएगा। कह रहा है उपर्युक्त ज्यामितीय समावयवी का आईयूपीएसी नाम लिखने के लिए इसे निम्न प्रकार से हम प्रदर्शित कर सकते हैं, ठीक है। आईयूपीएसी नाम इसका इस तरह से लिखेंगे, ठीक है। और इसका जो ना, नाम होगा वो क्या हो जाएगा, ई समावयवी हो जाएगा। ये कैसा हो जाएगा, ई समावयवी, समावयवी, ठीक। तो इसका समावयवी कैसी हो जाएगी इसकी, ई, ठीक है, नाम क्या हो जाएगा, ई। और देखो इसका आईयूपीएसी नाम, आईयूपीएसी नाम की अगर हम बात करें तो ये कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड लगा हुआ है। तो पहले सबसे पहले आईयूपीएसी नाम में हमें गिनना होता है कि सबसे लंबी कार्बन श्रृंखला को हम चयनित करें, ठीक है। तो एक कार्बन हो गया, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पांच कार्बन, सबसे लंबी कार्बन श्रृंखला का हम चयन करते हैं, ठीक है। तो पांच कार्बन सबसे लंबी कार्बन श्रृंखला का चयन यहाँ पर हो गया। तो सबसे पहले एक कार्बन पे क्या लगा हुआ है आपका, बी आर लगा हुआ है, ठीक है। और दो कार्बन पे आपका एक सी एच थ्री लगा हुआ है, तीन कार्बन पे आपका सी एच थ्री लगा हुआ है, ठीक है। तो इनके दोनों के नाम करना है। और दूसरे कार्बन पे क्या लगा हुआ है, एक डबल बॉन्ड, जिसे हम क्या कहते हैं, ईन कहते हैं, ठीक। तो क्या लिखना है, वन ब्रोमो, क्या लिखोगे आप, one bromo two comma three, दो मिथाइल लगे तो two comma three di methyl, two comma three क्या हो जाएगा, डाई मेथिल। और टू नंबर पे आपका डबल बॉन्ड लगा है तो क्या कहोगे, टू पेंट इन, पांच कार्बन, इसलिए क्या कह दोगे, टू पेंट इन, या आप कह सकते हो कि पेंट टू इन, क्या कह सकते हो, इसकी जगह पे आप लिख सकते हो पेंट टू इन, क्या लिख सकते हो, पेंट टू इन, ये आपका इसका नाम हो जाएगा, ठीक है। और समावयवी आपका कैसा हो जाएगा, ई हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट रीजन बताना है कि ये है तो क्यों है ई और जेड। करा उपर्युक्त समावयवी उपर्युक्त ज्यामितीय समावयव का ई जेड विधि से नामकरण अनुक्रम सीक्वेंस के आधार पर, यानी कि सीक्वेंस के अनुसार किया जाता है। अनुक्रम नियम का विस्तृत वर्णन इसी प्रश्न के खंड आ में हमने पढ़ा था। किसमें पढ़ा था, खंड आ में दिया गया है, या हमने उसमें इसका अध्ययन किया था। करा उपर्युक्त ज्यामितीय समावयवी की द्विबंधित प्रत्येक कार्बन परमाणु से संलग्न दो समूहों, ठीक है, में से प्रत्येक की अनुक्रम नियम के अनुसार अग्रता निम्न प्रकार से हम क्या करते हैं, निकाली जाती है, ठीक है। निम्न प्रकार से हम इसकी अग्रता को निकाल सकते हैं। <clears throat> देखो वही ऊपर वाला है जो अभी हमने देखा था, ठीक है। तो इस वाले कार्बन से आपका ये यहाँ पर देखो कुछ गलत मिसप्रिंट हुआ, ये वाला इस वाले कार्बन से लगा हुआ है, ये बॉन्ड नहीं है। इस वाले कार्बन से आपका बी आर और सी एच टू ये जुड़ा हुआ है इस वाले कार्बन से, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। इस वाले कार्बन से आपका सी एच थ्री लगा हुआ है और इस वाले कार्बन से आपका इतना लगा हुआ है C H three, C H two, C H three, इस वाले कार्बन से आपका केवल इतना लगा हुआ है सी एच थ्री, ठीक है। तो इन पे क्या करना, उच्च और निम्न अग्रता आपको देनी है, ठीक है। तो यहाँ देखो कार्बन लगा हुआ है, यहाँ पर भी एक कार्बन लगा हुआ है, यहाँ दो कार्बन लगे हुए हैं, यहाँ केवल एक कार्बन लगा हुआ है, तो दो कार्बन के कारण इसकी हाई प्रायोरिटी हो जाएगी, ठीक है। क्या हो जाएगी, हाई प्रायोरिटी, यानी कि इस पे क्या उच्च अग्रता आएगी, यहाँ पर निम्न नहीं आएगी, कैसी आएगी, उच्च अग्रता आएगी, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसका, तो इसका क्या हो जाएगा आपका, निम्न अग्रता हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ निम्न क्या होगा, निम्न अग्रता, ये होगा इस वाले कार्बन की। इस वाले कार्बन की बात करें तो यहाँ पर देखो कार्बन लगा हुआ, यहाँ भी कार्बन लगा हुआ। अगला आइटम इस पे क्या है, ब्रोमीन, इस पे क्या है, हाइड्रोजन। तो ब्रोमीन के कारण इसकी अग्रता कैसी हो जाएगी, उच्च अग्रता हो जाएगी, ठीक है। इसकी कैसी हो जाएगी, निम्न अग्रता वाला ये आपका एटम यहाँ पर हो जाएगा, ठीक। तो इसकी अगर हम बात करें तो देखो, देखो उच्च अग्रता आपकी इधर है और इधर भी उच्च अग्रता है, तो ये कैसा ट्रांस को शो कर रहा है। तो ट्रांस मतलब ट्रांस क्या होता है आपका, ई विन्यास को शो करता है। किसको शो करेगा, ई विन्यास को शो करेगा, ठीक है। इसका नाम क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा। उपर्युक्त समावयवी उपर्युक्त समावयवी में अग्रता वाले समूह C H three, C H two, C H three और सी एच टू बी आर द्विबंध के दोनों कैसे विपरीत दिशा में, दोनों कैसे अपोजिट दिशा में, C H two, C H three और सी एच टू बी आर दोनों अपोजिट साइड में, इसका विन्यास कैसा हो जाएगा, ई हो जाएगा, जेड हो जाएगा, गलत, जेड नहीं होगा, क्या होगा यहाँ पर, ई होगा, क्या होगा, ई होगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, एंटीजन मीन्स अपोजिट हुआ, ठीक है। तो इसका विन्यास क्या होगा, ई होगा, जेड नहीं होगा यहाँ पर, ये गलत लिखा है। फॉर एग्जाम्पल देखो दूसरा एग्जाम्पल आपका दे रखा है। दूसरे एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको दूसरा एग्जाम्पल कुछ इस तरह से दे रखा है। देखो दूसरा एग्जाम्पल हुआ आपका कार्बन, कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड, और इस कार्बन से आपका लगा हुआ है C H two, C H two, C H three, C H two, C H two, C H three, इस वाले कार्बन से लगा हुआ है सी एच टू ओ एच, इस वाले कार्बन से आपका एक बी आर लगा हुआ है, इधर लगा हुआ है आपका C H two, C H three, ठीक है। तो इसमें हम पहले अगर इस वाले कार्बन की बात करें तो यहाँ पर देखो एक तो आपका लगा हुआ कार्बन, इधर क्या लगा हुआ कार्बन, ठीक है, बराबर। नेक्स्ट क्या है कार्बन, लेकिन यहाँ पर क्या है आपका ऑक्सीजन, तो इसका क्या हो जाएगा, इसको हम नंबर एक देंगे, हाई प्रायोरिटी, ठीक है, उच्च उच्च अग्रता देंगे। इसको क्या देंगे हम, निम्न अग्रता, यानी कि नंबर दो दे देंगे। इस वाले कार्बन पे आ जाओ, यहाँ देखो एक कार्बन, दो कार्बन, दो कार्बन लगे हुए, दो कार्बन का परमाणु क्रमांक मान लो कितना हो गया बारह, और यहाँ पर अगर हम बात करें तो कितना होता है इसका ब्रोमीन का थर्टी फाइव के आसपास, तो इसको हम नंबर एक देंगे और इसको हम नंबर दो देंगे। अब देखो नंबर एक और नंबर दो दोनों कैसे हैं, अपोजिट, यानी कि उच्च अग्रता वाला और इधर आ जाओ इस वाले पे कैसा आ गया, निम्न अग्रता वाला। तो आपको कैसे दिखाई दे रहे हैं, अपोजिट दिखाई दे रहे हैं। ये देख लो डबल बॉन्ड की एक साइड, डबल बॉन्ड के सेम साइड कैसे हैं आपको कैसे दिखाई दे रहे हैं, दोनों अपोजिट है, यानी कि उग्र उग्र और निम्न। तो ये किस तरह का हो जाता है हमारा, ये भी हमारा कैसा हो जाता है, ट्रांस। क्या हो जाता है आपका, ये ट्रांस हो जाता है। ट्रांस मतलब ई को शो करेगा, किसको शो करेगा, ये ई समावयव हो जाएगा। क्या हो जाएगा, समावयव। ये कैसा हो जाएगा, ई समावयव हो जाएगा आपका, ठीक है।
आईयूपीएसी नाम, आईयूपीएसी नाम में क्या करते हैं, सबसे लंबी कार्बन श्रृंखला का हम चयन करते हैं। तो इधर से आ जाओ C H two C H two और ये ये आपकी हो गई पांच कार्बन की श्रृंखला, ठीक है। अब इसमें देखो पांच कार्बन की श्रृंखला की हम अगर हम बात करें तो इसमें लगा हुआ क्या है ये आपको देखना है, दो, और इधर जो बचा हुआ है ये, इसको भी नेमिंग करनी है, नहीं ये आपका साइड चेन में गिन जाएगा, ठीक है, एथिलीन बन जाएगा और ये आपकी लंबी श्रृंखला हो जाएगी, ठीक है। ये एक दो तीन चार, ये आपकी लंबी श्रृंखला हो जाएगी, ये आपका साइड चेन बन जाएगा, ठीक है, सी टू एच फाइव क्या बन जाएगा, सी टू एच फाइव। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो दूसरे नंबर पे आपका क्या लगा हुआ है, ब्रोमीन, तो क्या हो जाएगा दो ब्रोमो, और तीन नंबर पे क्या लगा हुआ है, एथिल, तो थ्री एथिल, और कार्बन कितने हैं पाँच, तो क्या हो जाएगा पेंट, और दूसरे कार्बन से आपका डबल बॉन्ड लगा हुआ तो क्या हो जाएगा ईन, और वन नंबर पे आपका ओ एच लगा हुआ तो क्या हो जाएगा ऑल, तो आपका नाम हो जाएगा two bromo three ethyl pent two ene one ol, ये आपका क्या हो जाएगा आईयूपीएसी नाम हो जाएगा, ठीक है। उपर्युक्त समावयवी में उच्च अग्रता वाले समूह द्विबंध के विपरीत दिशा में है, अतः यह कैसा होगा, ई विन्यास होगा। क्या होगा इसका विन्यास, ई विन्यास होगा, ठीक है। ऊपर जो हमने अभी देखा था ट्रांस मीन्स ई। थर्ड हमारा दे रखा है, ये आपका क्या है नेक्स्ट, ठीक है। इसकी अगर हम बात करें तो यहाँ कार्बन कार्बन के बीच में आपको डबल बॉन्ड देखने को मिल रहा है। इस वाले कार्बन से लगा हुआ है आपका C H two C H O, क्या लगा हुआ है C H two C H O. इस वाले कार्बन से आपका लगा हुआ है C H two C H three, इस वाले कार्बन से सी एच थ्री लगा हुआ है और इधर क्या लगा हुआ है हाइड्रोजन लगा हुआ है। तो इसमें हमें नंबरिंग करनी है, क्या करनी है, नंबरिंग करनी है। तो नंबरिंग आप किस तरह से करोगे, देखो यहाँ की अगर हम बात करें तो इस वाले कार्बन को हम क्या देंगे नंबर, इस पे एक कार्बन लगा हुआ है, दूसरा कार्बन और एक क्या लगा ओ एच मतलब ऑक्सीजन लगा हुआ है, तो इसको हम नंबर एक देंगे, ठीक है। इसको हम क्या करेंगे एक नंबर देंगे, यानी कि हाई प्रायोरिटी हम इसको देंगे। इस वाले को हम क्या करेंगे नंबर दो देंगे, यहाँ एक नहीं है नंबर दो, यानी कि निम्न अग्र निम्न अग्रता, क्या करेंगे इसको हम निम्न अग्रता देंगे, ठीक है। इसको एक, इसको हमने दो दे दिए। इधर आ जाओ तो इधर इस वाले कार्बन को हम क्या करेंगे उच्च अग्रता देंगे, ठीक है, इसको उच्च उच्च अग्रता, इसको क्या करेंगे हम निम्न अग्रता देंगे, ठीक है। ये निम्न अग्रता, यहाँ पर ये क्या हो जाएगी उच्च अग्रता हो जाएगी। अब देखो ये देखना है कि डबल बॉन्ड की सेम साइड आपको कैसे ग्रुप और आइटम दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर देखो ये कैसा आपका उच्च अग्रता वाला, ये भी आपका उच्च अग्रता वाला, तो दोनों कैसे हो गए विपरीत हो गए, ठीक है। दोनों किस दिशा में, विपरीत दिशा में लगे हुए हैं आपके उच्च अग्रता वाले, ठीक है। तो विपरीत दिशा में जब उच्च अग्रता वाले लगे हों या निम्न अग्रता वाले लगे हों तो उसको हम कहते हैं ट्रांस, क्या कहते हैं ट्रांस कहते हैं। और जब ट्रांस हम कहते हैं तो उसको किससे डिनोट करते हैं, ई से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो ये कैसा हो जाएगा, ई समय अभी भी हो जाएगा, ठीक है। इसको हम किस प्रकार लिख सकते हैं, निम्न प्रकार लिख सकते हैं। ये कैसा हो जाएगा विन्यास इसका ई रहेगा, ठीक है। तो इसकी अगर हम बात करें देखो तो इसमें कितने कार्बन है, एक दो तीन चार पाँच कार्बन, ठीक है। तो पाँच कार्बन के लिए हमने काउंट कर लिए और ये डबल बॉन्ड आपका तीन पोजीशन पे लगा हुआ है, वन पे क्या लगा हुआ है सी एच ओ, लगा हुआ है, ये आपका एथिलीन ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, फोर्थ पे, तो नाम क्या हो जाएगा, fourth ethyl three pentenyl, fourth ethyl three pentenyl, ठीक है, क्या हो जाएगा, थ्री पेंटीन, और इसको वन ऑल कर सकते हो, ठीक है, थ्री पेंटीन वन ऑल कर सकते हो, क्योंकि एक नंबर पे आपका सी एच ओ ग्रुप लगा हुआ है, इसके लिए अल लगाते हैं, ठीक है, सी एच ओ के लिए क्या लगाते हैं, अल लगाते हैं, तो ये इसका आई यू पी ए सी नाम हो जाएगा। <clears throat> ये आपका अलग से दे रखा है, ठीक, <clears throat> इसको नहीं लिखना, फोर्थ था ये आपका आ गया, ठीक है, इसका हमें नेमिंग करना है, ये फोर्थ वाला कह रहा है one bromo two iodo two chloro ethene, one bromo two iodo two chloro ethene की अगर हम बात करें तो इसका विन्यास किस तरह से होगा, कुछ निम्न तरह से होगा, ठीक है। यहाँ पर देखो कार्बन कार्बन के बीच में आपको डबल बॉन्ड दिखाई दे रहा है, एक कार्बन से क्या लगा हुआ है आयोडीन, उसी कार्बन से आपका क्या लगा हुआ है बी आर लगा हुआ है, दूसरे कार्बन से एक सी एल लगा हुआ है, उसी कार्बन से एक हाइड्रोजन लगा हुआ है। अब इसको नंबरिंग देनी है, ठीक है, तो इस वाले कार्बन की अगर हम बात करें तो इस वाले कार्बन पे एक सौ सी एल लगा हुआ है, दूसरा क्या लगा हुआ है हाइड्रोजन, तो उच्च प्रायोरिटी किसको देंगे हम, सी एल वाले को देंगे, ठीक है, और लो किसको देंगे हम, हाइड्रोजन वाले को। इस वाले कार्बन की अगर हम बात करें तो इस पे क्या लगा हुआ है ब्रोमीन और आयोडीन, आयोडीन का परमाणु क्रमांक ब्रोमीन के परमाणु क्रमांक की तुलना में ज़्यादा होता है, तो इसको हम नंबर एक देंगे, इसको हम नंबर दो दे देंगे। अब हमें देखना है कि डबल बॉन्ड के एक तरफ, एक तरफ देख लो, नीचे देख लो या ऊपर देख लो, अगर सेम है तो क्या हो जाएगा आपका सिस, और मतलब अपोजिट है तो क्या हो जाएगा ट्रांस हो जाएगा। नंबर एक नंबर दो यहाँ पर है, इसका नंबर दो यहाँ पर है, मतलब अपोजिट लग रहा है। नंबर एक यहाँ पर है, इसका नंबर एक यहाँ पर है, क्या है अपोजिट है सभी, ठीक है। उच्च अग्रता और यहाँ पर क्या होगी उच्च अग्रता, ठीक है, निम्न अग्रता और यहाँ पर क्या होगी निम्न अग्रता, दोनों कैसे अपोजिट है। तो जब अपोजिट होते हैं उसको हम क्या पढ़ते हैं ट्रांस, बेटा क्या पढ़ते हैं ट्रांस पढ़ते हैं। जब ट्रांस होता है तो सिस्टम कैसा होता है हमारा, ई विन्यास वाला होता है, ठीक है। तो ये कैसा हो जाएगा, इसका विन्यास आपका कैसा रहेगा, ई रहेगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। कह रहा उपर्युक्त समावयवी में उच्च अग्रता वाले समूह क्लोरीन और आयोडीन द्विबंध के कितने है विपरीत साइड में है, ठीक है, कितने है अपोजिट साइड की तरफ है, अतः इस समावयवी का विन्यास कैसा है ई होगा, ठीक है, क्या होगा ई से हम प्रदर्शित करेंगे। नेक्स्ट आपका दे रखा फोर्थ वा, फिफ्थ वाला, ठीक है, तो फिफ्थ की अगर हम बात करें तो आपको ये दे रखा है कार्बन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड, और एक कार्बन से मान लो बी आर लगा हुआ, उसी कार्बन से सी एल लगा हुआ है, एक सी एच थ्री लगा हुआ है, दूसरा क्या लगा हुआ है हाइड्रोजन लगा हुआ है, ठीक है। तो इसकी अगर हम बात करें तो ब्रोमीन, क्लोरीन, सी एच थ्री और हाइड्रोजन। तो यहाँ पर अगर हम नंबरिंग की बात करें तो इस वाले कार्बन को हम पहला नंबर इसको देंगे, ठीक है, पहला नंबर हम किसको देंगे ब्रोमीन को देंगे, दूसरा नंबर हम किसको देंगे यहाँ पर क्लोरीन को दे देंगे, ठीक है। इस पे आ जाओ, इस वाले कार्बन पे नंबर एक हम इसको दे देंगे और नंबर दो हम किसको दे देंगे इस हाइड्रोजन को दे देंगे। ये नंबर दो गलत लिखा हुआ, ठीक।
तो यहाँ अगर हम बात करें नंबर दो और नंबर दो आपके अपोजिट दिखाई दे रहे हैं, उच्च अग्रता वाला निम्न अग्रता वाला, यहाँ क्या होगा निम्न, क्या होगा यहाँ पर निम्न, ठीक है, यहाँ पर क्या होगा आपका उच्च, यहाँ पर निम्न, ठीक है, यहाँ पर क्या होगा उच्च अग्रता वाला होगा, ठीक है। तो ये देखो उच्च अग्रता उच्च अग्रता आपका अपोजिट दिखाई दे रहा है, जब अपोजिट होता है तो क्या होता है वहां पर ट्रांस होता है, ठीक है, क्या होता है ट्रांस, और जब ट्रांस होता है तो सिस्टम कैसा होता है ई कॉन्फ़िगरेशन वाला होता है, ठीक है। तो इसका विन्यास कैसा होगा ई होगा, ठीक है। उपर्युक्त ज्यामितीय समावयवी में उच्च उच्च अग्रता वाले समूह क्लोरीन और ब्रोमीन द्विबंध के विपरीत दिशा में, किधर है क्लोरीन और ब्रोमीन द्विबंध के विपरीत दिशा में, अगर ऐसे करके आप देखोगे तो क्या हो जाएगा, अतः यह समावयवी ई विन्यास का है, कैसा हो जाएगा इसका विन्यास ई हो जाएगा, ठीक है। आईयूपीएसी नाम की अगर हम बात करें तो आईयूपीएसी नाम तो आपने अच्छे से पढ़ा ही होगा, बिल्कुल आप लिख सकते हो इजीली। तो इसका आईयूपीएसी नाम कुछ इस तरह से हो जाएगा। देखो ये कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, सबसे पहले हमने क्या करा कार्बन की एक लंबी श्रृंखला चुन ली। अब देखो पहले कार्बन से आपका Br लगा हुआ और क्लोरीन लगा हुआ, तो वन ब्रोमो वन क्लोरो हो जाएगा आपका, ठीक है। कार्बन कितने हैं आपके तीन, तो क्या कर दो प्रोप प्रोप कर दो और डबल और डबल वन कहाँ लगा वन पोजीशन पे, तो प्रोपीन क्या हो जाएगा वन हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा one chloro one bromo one chloro propene one, ठीक है, क्या हो जाएगा प्रोपीन वन हो जाएगा। ये हो जाएगा आपका आईयूपीएसी नाम। ये आपका फिफ्थ सॉरी सिक्स वाला एग्जाम्पल है जो कि इसका इस सीजन का लास्ट, मतलब इस वीडियो का हमारा लास्ट एग्जाम्पल है, ठीक है। इसको आपको अच्छे से समझना है। ये देखो सिक्स वाला कह रहा उच्च अग्रता वाला समूह, जैसे ही कार्बन कार्बन के बीच में हमें डबल बॉन्ड मिल रहा है, ठीक है। तो पहले कार्बन की अगर हम बात करें तो इससे क्या लगा हुआ है एक हाइड्रोजन लगा हुआ, उसी कार्बन से दूसरी तरफ क्या लगा हुआ है एक सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। और दूसरे वाले कार्बन की अगर हम बात करें ऊपर वाले में, तो इधर क्या लगा हुआ है एक सी एच थ्री लगा हुआ, उसी कार्बन से दूसरा क्या लगा हुआ है हाइड्रोजन एटम आपका लगा हुआ है। तो इसको हमें क्या करनी है अब नंबरिंग करनी है। तो इस वाले कार्बन पे अगर हम देखें तो कार्बन का परमाणु क्रमांक आपका ज़्यादा होता है हाइड्रोजन के कंपैरिजन में, ठीक है। तो इसको हम क्या करेंगे नंबर एक, यानी कि उच्च प्रायोरिटी हम इसको देंगे, ठीक है। इसको हम क्या करेंगे नंबर दो देंगे, तो इसको हमें क्या करना है निम्न प्रायोरिटी देनी है, ठीक है। ऊपर वाले कार्बन पे देखो, ऊपर वाले कार्बन पे सी एच थ्री और हाइड्रोजन तो सेम इसी की तरह लगा हुआ है, तो इसको हम क्या करेंगे नंबर दो दे देंगे, इसको हम क्या करेंगे नंबर एक। अब देख लो डबल बॉन्ड के सेम साइड, डबल बॉन्ड के सेम साइड अगर सेम है तो सिस हो जाएगा, और डिफरेंट है तो कैसा हो जाएगा आपका ट्रांस हो जाएगा। उच्च प्रायोरिटी और उच्च प्रायोरिटी दोनों कैसे हैं, उच्च उच्च कैसे दूर है, इससे दूर है, तो दूर अपोजिट होगा तो वह कैसा हो जाता है आपका ट्रांस हो जाता है। क्या हो जाता है आपका ट्रांस हो जाता है। और जब ट्रांस हो जाता है तो सभी जानते हैं क्या होता है उसका विन्यास ई विन्यास हो जाता है, ठीक है। तो कह रहा हूँ उपर्युक्त ज्यामितीय समावयवी में अग्र उच्च अग्रता वाले या सेम अग्रता वाले कह लो समूह सी एच थ्री आपका सी एच थ्री दोनों है जो कि द्विबंध के किधर है अपोजिट साइड है, द्विबंध की विपरीत दिशा में। कह रहा है इस समावयवी का विन्यास क्या रहने वाला है ई रहने वाला है, क्या रहने वाला है ई रहने वाला है, ठीक है। इस समावयवी का आईयूपीएसी नाम लिखने के लिए इसको निम्न प्रकार से हम क्या कर सकते हैं लिख सकते हैं। अब देखना इसका आईयूपीएसी नाम क्या होता है। आईयूपीएसी नाम आपने पढ़ा होगा।
ये इसका हमें क्या करना है, आईयूपीएसी नाम पढ़ना है बस, उसके बाद हमारा क्वेश्चन जो है खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच में आपको डबल बॉन्ड मिल रहा है। सबसे पहले हमें देखने की कार्बन है कितने, कार्बन कितने हैं, चार, एक दो तीन चार। जब चार कार्बन होते हैं तो सीधी सी बात क्या हो जाता है आपका, ब्यूटेन हो जाता है। क्या होता है, ब्यूटेन हो जाएगा, ठीक है, ब्यूटेन कब, लेकिन डबल बॉन्ड है तो क्या हो जाएगा आपका, ब्यूटीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ब्यूटीन हो जाएगा। अब देखो पहले कार्बन पे क्या लगा हुआ है, कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं दिखाई दे रहा ना, इधर कोई फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है, ये क्या है, हाइड्रोजन है, ठीक है, इनको फंक्शनल ग्रुप नहीं कहते हैं, ठीक है, हाइड्रोजन हमारे फंक्शनल ग्रुप नहीं कहलाते हैं। तो चार कार्बन हो गए, तो चार कार्बन के लिए हम क्या लिखते हैं, ब्यूट, चार कार्बन, चार के लिए हम क्या लिखते हैं, ब्यूट लिखते हैं, ठीक है। और क्या है, डबल बॉन्ड लगा हुआ है तो हम क्या कर देंगे, इसको ब्यूटीन कर देंगे। अब देखो कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं लगा हुआ है, ना कोई इससे साइड चैन लगी हुई है, ये केवल हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ठीक है, जो कि कार्बन की वैलेंसी को सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो दू-, दूसरे नंबर पे आपका क्या लगा हुआ है, डबल बॉन्ड, ठीक है, वन टू थ्री और फोर, चार आपके कार्बन है, तो दूसरे नंबर पे आपका डबल बॉन्ड लगा हुआ, तो हम इसको कह सक-, कह सकते हैं टू ब्यूटीन। क्या कह सकते हैं, टू ब्यूटीन। या आप इसको कह सकते हो ब्यूटीन, ये ब्यूटीन आपका क्या हो जाएगा, टू, सॉरी ब्यूटीन टू, ये इसका क्या हो जाएगा, आईयूपीएसी नाम हो जाएगा, ठीक है। I hope कि आप सभी को समझ में आया होगा, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हमें थोड़ा मोटिवेशन मिलता रहे और हम आपको और अच्छे से मतलब थोड़ा उत्साह के साथ पढ़ाएं, ठीक है। और अगर आपको किसी भी वीडियो का, अब तक हमने जितने भी लॉन्ग क्वेश्चन पढ़े हैं उनमें किसी भी वीडियो का अगर आपको PDF फॉर्म चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, मतलब इसका PDF फॉर्म इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, और जो भी दिए पड़े हैं उन सभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जहां से क्या कर सकते हैं आप PDF फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई जो है अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। बने रहिए हमारे साथ, thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।